दोस्तों नमस्कार, PhonePe में आधार कार्ड के माध्यम से अब आप यूपीआई पिन बना सकते हैं, सेट भी कर सकते हैं, क्योंकि यह प्रक्रिया PhonePe में चालू कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आधार कार्ड से यूपीआई पिन कैसे सेट किया जाता है PhonePe में। आधार कार्ड से यूपीआई पिन बनाने के लिए आपको PhonePe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्रोफाइल का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको जो है क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। आपका जो भी बैंक अकाउंट यहाँ पे लिंक होगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं रीसेट का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं set UPI pin using Aadhaar number. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर से आप सेट कर सकते हैं यूपीआई पिन को, वो भी PhonePe में। और दूसरा ऑप्शन दिया गया है डेबिट कार्ड का भी। तो चलिए मैं आपको आधार कार्ड से दिखाता हूँ किस तरह से आप PhonePe में यूपीआई पिन को सेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड या आधार नंबर। तो आधार नंबर पे आप क्लिक कर देंगे और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद कुछ सेकंड आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं enter the first six digit of Aadhaar number. तो आपका आधार कार्ड का आधार नंबर शुरू के छः अंक यहाँ पे आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके आधार के द्वारा ओटीपी आएगा। तो ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। तो सबसे पहले जो आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार ओटीपी भी लिखा गया है। आधार ओटीपी इंटर करने के बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद बैंक की तरफ से ओटीपी भेजा जाएगा, जिस बैंक में आपका खाता है उसी मोबाइल नंबर पे। उसके बाद वो ओटीपी यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं set four digit UPI pin, किसी किसी में छः डिजिट का रहता है, किसी में फोर डिजिट का रहता है। तो यहाँ पे आप जो है फोर डिजिट का यूपीआई पिन एक बना लेंगे। तो बनाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका आधार कार्ड के माध्यम से सफलतापूर्वक जो है यूपीआई पिन सेट हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको PhonePe में आधार कार्ड के माध्यम से यूपीआई पिन बनाना है तो आपको पता होनी चाहिए जो भी आपका बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर है वही मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड में लिंक होना चाहिए। दोस्तों मेरा जो बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो जो मोबाइल नंबर आधार कार्ड में रजिस्टर नहीं है, यानी कि अलग नंबर है आधार कार्ड में रजिस्टर, तब पर भी यहाँ पे आप देख सकते हैं PhonePe में आधार कार्ड के माध्यम से यूपीआई पिन बना सकते हैं। अगर आप PhonePe में आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट करना चाहते हैं तो आपके आधार कार्ड में कोई भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए और ज़रूरी नहीं है कि वही मोबाइल नंबर आपके खाते में भी रजिस्टर होना चाहिए। तो आपका कोई भी बैंक हो, अब आप PhonePe में आधार कार्ड के माध्यम से यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं। सिंपली आपको Phone pe ओपन कर लेना है और प्रोफाइल पे क्लिक करके रीसेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, तो आप आधार कार्ड से यूपीआई पिन को बना सकते हैं। अगर आप PhonePe में आधार कार्ड के माध्यम से यूपीआई पिन सेट नहीं कर पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट कीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें।